अर्थवेवस्ता के लिए जहां मुश्किलों भरा रहा वह नए साल के शुरू होने से पहले देश के लिए अच्छी खबर आई है साल 2018 में अर्थवेवस्ता की सिहत सुधरने की उमीद है जपान की वित्य सेवा कंपनी नोमुरा के अनुसार साल 2018 में अर्थवेवस्ता की व्रिधी दर 7.5% रहने की उमीद है नोमुरा के अनुसार नए नोचों को चलन में लाने और वैश्विक मांग में सुधर से चौथी तीमाही में आर्थिक व्रिधी दर मजबूत होगी और पहली तीमाही में अर्थवेवस्ता में तीजी आईगी भारते अर्थवेवस्ता पर की गई एक रिसर्च में नोमुरा ने कहा हम व्रिधी परीद्रिश्य को लेकर उत्साहित हैं हमें चालू वर्ष की तीसरी तीमाही में 6.3% व्रिधी के मुकाबले चौते तीमाही में 6.7% और 2018 में मजबू सुधार के साथ 7.5% आर्थिक व्रिधी की उमीद है और तलब है कि साल 2016 में नोट बन दिये और 2017 में GST लागू होने के बाद अर्थवेवस्ता की व्रिधी दर 5.7% तक गिर गई थी लेकिन अब अर्थवेवस्ता की सेहत में सुधार होना शुरू हो चुका है पिशली तिमाही में अर्थवेवस्ता की व्रिधी दर 6.3% थी यानि अगले साल अर्थवेवस्ता की दर में 1.2% की व्रिधी होगी जो कि अर्थवेवस्ता के लिए सकरात्मक संकेत है न्यूस एक्स्प्रेस की रिपोर